Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम chapter number two factors and multiples के वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। हमने इस चैप्टर में जितने वर्कशीट थे उनके सारे क्वेश्चंस सॉल्व कर लिए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक कर देना एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, the schools nowadays have a council which consist of students representative. देखिए आजकल स्कूलों में एक काउंसिल होते हैं, है ना, वे स्टूडेंट के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, है ना, स्टूडेंट्स के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करते हैं। This council helps the school in organising various events. ये काउंसिल क्या करते हैं, स्कूल में अलग-अलग तरह के जो इवेंट्स होते रहते हैं उन्हें ऑर्गेनाइज करने में स्कूल की हेल्प करते हैं। अ, जैसे लेट सपोज, अ, स्पोर्ट्स हो गया, एनुअल फंक्शंस होते हैं स्कूलों में, या फिर पिकनिक ले जाना हुआ, इस तरह के जो भी इवेंट्स होते हैं उन्हें ऑर्गेनाइज करते हैं ये council. Rohan has also been selected in his school council this year. Rohan भी इस साल क्या हुआ है, दिस ईयर वो सेलेक्ट हुआ है, किसमें, अपने स्कूल के काउंसिल में, ठीक है। रोहन का जो स्कूल है उसमें जो भी काउंसिल होगा उसमें वो सेलेक्ट हुआ है। आगे क्या कहता है देखिए, the school organised a picnic in which hundred eight, hundred sixty two and two seventy students of classes six, seven, eight respectively were going. तो उनके स्कूल में इस बार क्या हुआ है, पिकनिक ऑर्गेनाइज हुआ है, बच्चे पिकनिक पे जा रहे हैं, है ना। तो क्या कहा गया है यहाँ देखिए, क्लास सिक्स से हंड्रेड एट बच्चे हैं, क्लास सिक्स से हंड्रेड एट बच्चे हैं, अ, क्लास सेवन से हंड्रेड सिक्सटी टू बच्चे जा रहे हैं एंड क्लास एट से टू सेवेंटी बच्चे जा रहे हैं, ठीक है ना। अब क्या कहा गया है, Rohan teacher asked him to help the transport incharge. Rohan के टीचर ने उन्हें क्या कहा है कि आप, रोहन तो सेलेक्ट हुआ है ना एज अ मेंबर अपने स्कूल काउंसिल का, तो उसके टीचर ने उसे कहा है कि आप ट्रांसपोर्ट इंचार्ज को हेल्प करो, ठीक है। तो देखिए इससे क्वेश्चन क्या बनता है। फर्स्ट क्वेश्चन है, find out the number of buses required. क्या फाइंड करना है हमें, अ, रोहन, अ, जो पिकनिक पे जा रहा है तो इतने स्टूडेंट्स जा रहे हैं ना, hundred eight, hundred sixty two and two seventy students जा रहे हैं, तो इनको ले जाने की व्यवस्था करनी पड़ेगी ना, अ, व्हीकल्स की, अ, व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो क्या कहा गया है कि कितने बसेस की जरूरत पड़ेगी यहाँ, ठीक है। बट यहाँ एक कंडीशन दिया गया है, देखिए क्या कंडीशन दिया गया है, if each bus had to carry maximum but equal number of students from each class.
कंडीशन ये है कि जितने भी बस होंगे तो उसमें स्टूडेंट्स जो है मैक्सिमम नंबर में होने चाहिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट होने चाहिए। एंड क्या होना चाहिए, equal number of students from each class, class six, class seven and class eight से इक्वल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होने चाहिए ईच बसेज में। लेट सपोज यहाँ देखिए, थोड़ा आप समझ लें कि इसे करना कैसे है। लेट सपोज यहाँ कितने बस हैं, आ, हम मान लेते हैं कि पांच बसेस की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो लेट सपोज यहाँ first bus, second bus, third, fourth and fifth, ठीक है। हम मान लेते हैं कि फाइव बसेस की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अब यहाँ कंडीशन कहा गया है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट होने चाहिए ईच बसेस में। यहाँ देखिए, each bus had to carry maximum but equal number of students from each class. तो पहली कंडीशन तो है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होने चाहिए। तो लेट सपोज हम मान लेते हैं कि एट स्टूडेंट्स हर बसेस में जाएंगे। अभी हम मान लेते हैं फर्स्ट बस में एट स्टूडेंट्स, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में एंड फिफ्थ में, ठीक है। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो गए एट सभी बसेस में। अब सेकंड कंडीशन है कि equal number of students from each classes, मतलब अगर क्लास सिक्स से टू स्टूडेंट्स फर्स्ट बस में गए हैं तो टू स्टूडेंट्स ही सेकंड बस में जाएंगे, ठीक है। टू स्टूडेंट्स ही थर्ड में जाएंगे, फोर्थ में जाएंगे एंड फिफ्थ में जाएंगे। और अगर क्लास सेवन के थ्री स्टूडेंट्स फर्स्ट बस में हैं तो सेकंड में भी थ्री रहेंगे, थर्ड में भी थ्री रहेंगे, फोर्थ में भी थ्री रहेंगे एंड फिफ्थ में भी थ्री रहेंगे। एक जितने भी बसेज हैं ना उनमें क्लास सिक्स से सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जाएंगे, क्लास सेवन से सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जाएंगे एंड क्लास एट से फोर अगर फर्स्ट बस में है तो फोर स्टूडेंट्स ही सेकंड बस में होंगे, बाकी भी जितने बसेज हैं सभी में फोर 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 बच्चे जाएंगे, ठीक है। सॉरी यहाँ ऐड, ऐड में गड़बड़ हो गया। यहाँ देखिए two three five, five plus four nine होता है, तो हम नाइन का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। यहाँ नाइन का एग्जाम्पल लेते हैं, एट कट कर देते हैं। लेट सपोज हमें क्या करना है, बसेस में nine students, maximum number of students nine है, हम मान लेते हैं अभी कि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, नाइन है। तो क्लास सिक्स से अगर टू बच्चे फर्स्ट बस में हैं तो सभी बसेस में टू बच्चे होंगे। क्लास सेवन से थ्री बच्चे अगर फर्स्ट बस में हैं तो बाकी सभी में भी थ्री होंगे। क्लास एट से फोर अगर फर्स्ट में है तो बाकी सभी में भी फोर होंगे, ठीक है। तो कंडीशन ये है। तो यहाँ हमें करना क्या है, देखिए यहाँ हमें करना होगा, जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिए गए हैं 108, 162 एंड 270, इनके हमें एलसीएम, एलसीएम नहीं एचसीएफ फाइंड करने होंगे, क्योंकि अगर हम इन, इन नंबर्स के एलसीएम फाइंड करेंगे तो एलसीएम जो है, देखिए एलसीएम हमेशा एचसीएफ से बड़ा होता है नंबर में, है ना। जब भी इन नंबर्स के 108, 162 एंड 270 के जो एलसीएम होंगे ना, इनके एलसीएम इन नंबर से बड़े होंगे, है ना, ग्रेटर होंगे, और एचसीएफ इन नंबर से छोटे होंगे, ठीक है। तो आप, अ, सोचो कि स्टूडेंट्स इतने हैं और एलसीएम इनसे तो बहुत ज़्यादा आ जाएगा, तो जब स्टूडेंट्स कम है और ज़्यादा बसेस की क्यों ज़रूरत पड़ेगी, क्यों हमें चाहिए ज़्यादा बसेस। लेट सपोज स्टूडेंट्स कितने हैं, हम यहाँ ऐड करके देखते हैं, 270, 162 एंड 108। हाँ देखिए 540 बच्चे हैं और एलसीएम इनका अगर फाइंड करो तो बहुत ज़्यादा आ जाएगा। तो 540 के लिए उतने बसेस की ज़रूरत क्यों पड़ेगी भाई, बाकी सभी बसेस तो खाली इस तरह से चले जाएँगे, एक दो स्टूडेंट्स जाएँगे, है ना। तो हमें क्या करना है, इनके एचसीएफ फाइंड करने हैं। एचसीएफ, अ, इनसे जो भी, अ, नंबर्स दिए गए ना, इनसे छोटा नंबर होगा जो एचसीएफ फाइंड करेंगे। तो चलिए इनका एचसीएफ फाइंड करते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आए ना कि, अ, अ, इस तरह के क्वेश्चंस आए जैसे कि, अ, सेम नंबर ऑफ, अ, डालने हैं कोई भी चीज़ में, लेट सपोज 5 बॉक्सेस हैं और चॉकलेट्स हैं, इस तरह के अलग-अलग टाइप के चॉकलेट्स हैं और सभी में सेम, अ, नंबर्स ऑफ चॉकलेट्स डालने हैं, तो इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस आते हैं ना, तो इसमें हमें क्या करना होगा, एचसीएफ फाइंड करना होगा। तो देखिए यहाँ हम लिख लेते हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्लास 6 के कितने हैं, 108, क्लास 7 के 162 एंड क्लास 8 से 270, ठीक है। अब इन नंबर्स के हमें क्या करने होंगे, एचसीएफ फाइंड करने होंगे। तो चलिए एचसीएफ फाइंड करते हैं। देखिए हमारे बुक में एचसीएफ फाइंड के 3 मेथड दिए गए हैं, तो मैं यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से कर रही हूँ। आपको जो भी मेथड इजी लगता है आप उससे करना, ठीक है। तो यहाँ देखिए 108 है, तो इसे हम 2 से डिवाइड करेंगे। प्राइम फैक्टराइजेशन इसका फाइंड करते हैं, तो 2 से करेंगे तो 5 होगा, 4 होगा, फिर से ये 2 से डिवाइड जाएगा तो 27 होगा। अगेन हम अब क्या करेंगे, अब देखिए 2 से डिवाइड नहीं जाएगा 27, 3 से करेंगे, तो 3 से करेंगे तो 9 टाइम्स होगा, फिर से 3 से करेंगे तो 3 टाइम्स होगा, और फिर से हमें यहाँ 3 से करना होगा तो यहाँ 1 आ गया। अब हमें क्या करना है, स्टॉप कर देना है, ठीक है। और देखिए सेकंड में है हंड्रेड सिक्सटी टू, तो ये भी टू से डिवाइड चला जाएगा, है ना। तो टू से करेंगे तो एटी वन आ गया, है ना। और अब ये टू से नहीं जाएगा तो अब हम इसे थ्री से डिवाइड करेंगे। थ्री से करने से यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, फिर से थ्री से जाएगा नाइन टाइम्स, अगेन थ्री से जाएगा थ्री टाइम्स, थ्री से जाएगा तो वन टाइम्स। अब यहाँ स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। और फिर टू सेवेंटी है, टू सेवेंटी भी देखिए टू से डिवाइड हो जाएगा तो यहाँ होगा one three and five, one thirty five, ठीक है। अब देखिए ये टू से डिवाइड नहीं जाएगा, है ना, तो इसे हम थ्री से डिवाइड करेंगे। थ्री से डिवाइड चला जाएगा फोर टाइम्स और फाइव, फिर से थ्री से ये जाएगा तो फिफ्टीन हो जाएगा, फिर से थ्री से जाएगा तो फाइव होगा, फाइव से करेंगे तो वन। अब हमें यहाँ स्टॉप कर देना है। अब इनके जो भी प्राइम फैक्टर्स आए हैं इसे हम यहाँ लिखते हैं नीचे, ठीक है। तो हमें क्या क्या आए हैं, वी हैव, हंड्रेड एट के टू कितने टाइम्स आया है, देखिए वन टू, टू टाइम्स आया है एंड थ्री थ्री टाइम्स आया है, तो two two times and three कितने टाइम्स, थ्री टाइम्स। और नेक्स्ट है हंड्रेड सिक्सटी टू, इसमें टू वन टाइम्स आया है, three one two three four, four times आया है। अब देखिए इनके प्राइम फैक्टर्स हमने नोट कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, जो भी नंबर्स कॉमन है इन तीनों में उसे हम नोट करेंगे। देखिए कौन कौन सा नंबर कॉमन है, देखिए यहाँ टू हंड्रेड एट में भी है, टू हंड्रेड सिक्सटी टू में भी है एंड टू टू सेवेंटी में भी है। फिर से टू है, अब टू नहीं है, यहाँ पे है बट इनमें नहीं है। अब देखिए थ्री है तीनों में, थ्री यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है और थ्री यहाँ भी है। अब कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, फाइव यहाँ है बट इन दोनों में नहीं है, थ्री ये एक्स्ट्रा बच रहा है जो यहाँ है बट इन दोनों में नहीं है, है ना। तो इनके जो कॉमन फैक्टर्स हैं यहाँ हम लिखेंगे, therefore factors of hundred eight, hundred sixty two and two seventy क्या क्या हो गए हैं, two one times and three three times. इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी फोर आता है, ठीक है। इन नंबर्स को मल्टीप्लाई करने से फिफ्टी फोर आएगा। तो देखिए ये फिफ्टी फोर क्या हो गया, इनका एच सी एफ हो गया, है ना, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो गया, देयरफॉर एच सी एफ फिफ्टी फोर हो गया। तो जो एच सी एफ आया है ना, ये ही इसका आंसर हो जाएगा इस नंबर का, जो required number of buses, buses की कितनी कितनी बसेस की जरूरत पड़ेगी हमें। तो यहाँ हम लिखेंगे therefore required number of Buses 54, 54 buses की जरूरत हमें पड़ेगी। देखिए तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यही था, find out the number of buses, है ना, रिक्वायर्ड, कितने बसेस की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ हमें कितने बसेस की जरूरत पड़ेगी, 54 बसेस की जरूरत पड़ेगी। और अगर आप चाहते हो कि ईच बसेस में कितने स्टूडेंट्स जाएंगे तो वो भी आप फाइंड कर सकते हो। दे, देख देखिए यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, बट यहाँ हमें इतना ही आंसर चाहिए। आपको अगर एग्जाम में आएगा तो बस आपको इतना ही करना है। लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं कि आ, हर बसेस में जितने भी बसेस हैं 54, इनमें कितने स्टूडेंट्स जाएंगे तो आप फाइंड कर सकते हैं। देखिए कैसे, total number of students, total number of students कितने हैं, 108 प्लस 162 प्लस 270, इनको जब हम ऐड करेंगे तो 540 आता है। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स कितने हैं 540 और नंबर ऑफ बसेस कितने आए हैं 54। तो 54 से जितने भी बसेस रिक्वायर्ड है हमें, उनसे हम इसे डिवाइड कर देंगे। तो देखिए देखिए डिवाइड करने से कितना आता है, 10 आता है। मतलब ईच बसेस में कितने स्टूडेंट्स जाएंगे, 10 स्टूडेंट्स जाएंगे। ठीक है, अब देखिए इस पे सेकंड क्वेश्चन क्या है, है ना, as a member of school council Rohan was made a part of decision making. देखिए रोहन काउंसिल का स्कूल, वो अपने स्कूल काउंसिल का मेंबर था ना, तो कहा गया है कि as a member of school council Rohan was made a part of decision making. वो अपने स्कूल काउंसिल का मेंबर था, तो उसके मुताबिक उसने क्या किया, वो डिसीजन मेकिंग में पार्ट लिया था। ठीक है ना, तो आगे क्या कहा गया देखिए, what other values does the student council develop in a child. तो जब रोहन ने पार्ट लिया था अपने स्कूल काउंसिल में, तो देखिए वो बहुत, उसने बहुत सारी चीज़ें सीखी होंगी। उसमें एक चीज़ क्या उसने सीखा, एक वैल्यू डिसीजन मेकिंग का। ठीक है ना, तो यहाँ पूछ रहा है आपको कि दूसरी कौन सी वैल्यू काउंसिल बच्चे में ऐड करेंगे, डेवलप करेंगे। स्टूडेंट्स के जो काउंसिल होते हैं इस तरह के इवेंट्स को ऑर्गेनाइज करने करते हैं जो भी, उसमें वो बच्चों को पार्ट लेने के लिए कहते हैं। तो इस तरह से बच्चों में और कौन सी वैल्यूज़ डेवलप होंगी। तो देखिए हम इसमें कह सकते हैं कि बच्चों में रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, अगर उनको कुछ आ, काम दो तो लीडरशिप क्वालिटीज़ आएगी, है ना, कोई भी काम को वो आगे बढ़ के करना चाहेंगे और वो ज़रूरतमंदों की मदद करना चाहेंगे, जिन जिन्हें ज़रूरत हो उनको वो मदद करना चाहेंगे। तो हेल्पिंग जिन हेल्पिंग the needy लिख सकते हैं हम, ज़रूरतमंदों की मदद करना। तो ये दो तीन आंसर हम लिख सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें हम लिखेंगे, दो आंसर दे देते हैं हम लोग, आप और भी ऐड करना चाहेंगे तो कर सकते हैं।
लीडरशिप क्वालिटीज आएगी बच्चों में, अगर इस तरह के इवेंट्स में बच्चों को पार्ट लेने के लिए कहा जाए तो लीडरशिप क्वालिटीज आएगी। नेक्स्ट और क्या हो सकता है, हेल्पिंग द नीडी, ज़रूरतमंदों की वे मदद करेंगे, ऐसी वैल्यू उनमें ऐड होगी। नेक्स्ट है देखिए, suggest one way by which you can help your school if you are selected as a council member. अगर आप अपने स्कूल में सेलेक्ट होते हो council member as a council member, council member के तौर पे, तो आप अपना एक सजेशन दो कि आप किस तरह से अपने स्कूल के काउंसिल में हेल्प कर सकते हो, है ना। ये कहा गया है ना कि your school if you are selected, किस तरह से आप अपने स्कूल की हेल्प कर सकते हो। तो देखिए आपको एक तरीका बताया, पूछा गया है कि आप किस तरह से हेल्प कर सकते हो। तो इसमें आप तो सबसे बड़ा योगदान यही दे सकते हैं ना अपना, कि अपने स्कूल में डिसिप्लिन मेंटेन करके रख सकते हैं एंड दूसरों को भी कह सकते हैं कि आप डिसिप्लिन में रहो। इससे क्या होगा कि किसी दूसरे को भी परेशानी नहीं होगी और स्कूल भी अच्छे से चलेगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप लिख सकते हो। हमें क्या क्या कर सकते हैं बच्चे स्कूल में डिसिप्लिन को मेंटेन करके रख सकते हैं, जिनसे दूसरे टीचर्स को, दूसरे बच्चों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो हमारी वजह से। तो लिखेंगे हम टू मेंटेन, स्कूल में क्या करना होगा, आपको डिसिप्लिन मेंटेन करके रखना होगा और दूसरों से भी कह सकते हैं कि आप डिसिप्लिन में रखो रहो, ठीक है। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, you know five June is celebrated every year as world environment day. हम लोग जानते हैं ना कि फाइव जून को एवरी ईयर क्या सेलिब्रेट किया जाता है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट किया जाता है। उसके बाद क्या है देखिए, as a part of its celebration Vrinda and her two friends decided to have a cycling race to promote environmental friendly transport. तो उन्होंने वृंदा एंड उनके फ्रेंड्स ने इसे सेलिब्रेट करना सोचा कि हम इसे सेलिब्रेट करते हैं। तो कैसे सेलिब्रेट करना सोचा उन्होंने, एक साइकिलिंग रेस करना, करने के लिए उन्होंने डिसाइड किया, है ना, तीनों वृंदा एंड उनकी दो फ्रेंड्स ने। क्यों उन्होंने साइकिलिंग रेस डिसाइड किया? कोई और भी रेस तो डिसाइड कर सकते थे ना, कोई और व्हीकल से, बट उन्होंने ऐसा क्यों डिसाइड किया, वे प्रमोट करना चाहते थे इन्वायरमेंट फ्रेंडली ट्रांसपोर्ट को। तो देखिए इन्वायरमेंट फ्रेंडली ट्रांसपोर्ट क्या होते हैं, जो एनवायरनमेंट को हार्म नहीं करते हैं। जैसे कि आपको हो गया सीएनजी से चलने वाले व्हीकल्स हो गए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो गए, साइकिल हो गया, है ना। ये जो व्हीकल्स होते हैं ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली होते हैं, उन्हें हार्म नहीं करते हैं। बट देखिए जो पेट्रोल से डीजल से चलने वाले व्हीकल्स होते हैं वे क्या करते हैं, वे पॉल्यूशन फैलाते हैं एनवायरनमेंट में, है ना। तो इसीलिए उन्होंने साइकिलिंग रेस के करने के लिए डिसाइड किया। They started at twelve noon and took three minute twenty second, three minute forty second and four minute respectively to cycle on a circular track. तो वृंदा एंड उनकी टू फ्रेंड्स थी, तो वृंदा ने three minute twenty second time लिया, ट्वेल्व नून से स्टार्ट किया चलना एंड एक सर्कुलर ट्रैक पर। तो सर्कुलर ट्रैक एक देखिए, लेट सपोज ऐसा होगा सर्कुलर ट्रैक, इस तरह का सर्कल के टाइप का ट्रैक होगा जहां उन्होंने चलने के लिए डिसाइड किया। और इसे चलने के लिए उन्होंने वृंदा ने three minute twenty second time लिया, वृंदा की फर्स्ट फ्रेंड ने three minute forty second time लिया एंड वृंदा के सेकंड फ्रेंड ने फोर मिनट का टाइम लिया। तो क्वेश्चन क्या है देखिए, if Vrinda and her friends started together at twelve noon then when will they meet next. ठीक है, तो सर्कुलर ट्रैक समझ लीजिए कि ये है, है ना, और इस पे वे तीनों फ्रेंड्स चलना स्टार्ट किए हैं। तो इन्हें यहाँ से चलना है, कहीं से भी ले लो आप, सपोज कर लो कि यहाँ से वे तीनों चलते हैं। तो क्वेश्चन है कि वे बारह बजे, ट्वेल्व दोपहर के बारह बजे, नून मीन्स दोपहर को बारह बजे वे चलना स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि then when will they meet next. यहाँ पे वे लोग एक साथ चलना स्टार्ट करते हैं, तो पूछा गया है कि इसके बाद वे एक साथ कब मिलेंगे, है ना। हो सकता है यहाँ पे मिले, यहाँ पे मिले, यहाँ पे मिले, कहीं पे मिल सकते हैं, यहाँ पे मिल सकते हैं, यहाँ पे मिल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इन नंबर्स के जो भी टाइम इन्होंने लिया है ना, इन्हें पहले सेम यूनिट में चेंज करेंगे। जैसे कि यहाँ देखिए मिनट एंड सेकेंड में है ना, तो इनके यूनिट्स को सेकेंड में ले आते हैं सबसे पहले। तो देखिए वृंदा ने कितना टाइम लिया, तो हम लिखेंगे time taken by Vrinda. Vrinda ने कितना टाइम लिया, थ्री मिनट ट्वेंटी सेकेंड का टाइम लिया वृंदा ने। अब देखिए यहाँ दो यूनिट दिए हुए हैं, मिनट एंड सेकेंड। हमें क्या करना होगा ना, मिनट को सेकंड में चेंज कर लेना होगा। तो मिनट में, मिनट को सेकंड में चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे मिनट वाले यूनिट को, एंड ट्वेंटी सेकेंड को ऐसे ही रहने देंगे। बस बस क्या करना है हमें, प्लस में ये रहेगा, थ्री मिनट के साथ ये प्लस में रहेगा। तो इनको मल्टीप्लाई करके आता है वन एट्टी प्लस ट्वेंटी। अब इनको ऐड करो तो आता है टू हंड्रेड सेकेंड। ठीक है, अब नेक्स्ट है उनकी सेकंड फ्रेंड ने कितना टाइम लिया, तो हम लिखेंगे Time taken by sorry second friend नहीं, फर्स्ट फ्रेंड हम कहेंगे, उनकी दो फ्रेंड्स थी ना, तो उनके फर्स्ट फ्रेंड ने कितना टाइम लिया, थ्री मिनट फोर्टी सेकेंड। ठीक है, देखिए फर्स्ट फ्रेंड और सेकंड फ्रेंड इसलिए कह रहा है कि यहाँ पे उनके नाम मेंशन नहीं है, तो आप ऐसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मिनट के साथ सिक्सटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो सेकंड में चेंज हो जाएगा, प्लस ये फोर्टी प्लस में रहेगा। ठीक है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन एटी होगा और प्लस फोर्टी, इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ आएगा टू ट्वेंटी सेकेंड। ठीक है, और उनकी जो सेकंड फ्रेंड थी, time taken by second friend, उन्होंने फोर मिनट का टाइम लिया। ठीक है, तो इसे हम सेकंड में चेंज करेंगे, फोर इंटू सिक्सटी कितना होगा, टू फोर्टी सेकेंड। ठीक है, अब देखिए सारे यूनिट हमारे यहाँ सेकंड में आ चुके हैं, है ना। और यहाँ तो इन यूनिट, ये जो नंबर्स दिए गए हैं इनका क्या करना होगा, हमें एलसीएम फाइंड करना होगा। उससे इन ये तीनों नंबर डिवाइड चले जाएंगे, टू से जाएंगे तो हंड्रेड यहाँ होगा, यहाँ हंड्रेड टेन होगा, यहाँ पे वन ट्वेंटी होगा। ठीक है, फिर से टू से डिवाइड जाएंगे तो यहाँ पे फिफ्टी, फिफ्टी फाइव यहाँ पे होगा एंड यहाँ सिक्सटी होगा। अब ये दोनों नंबर टू से जाएंगे बट ये नहीं जाएंगे, तो ये एज it is नीचे आ जाएंगे। ठीक है, तो टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, यहाँ फिफ्टी फाइव, यहाँ थर्टी। अब देखिए फिर से ये टू से डिवाइड चला जाएगा, ये दोनों नहीं जाएगा, तो ये दोनों ऐसे ही यहाँ पे आ जाएगा नंबर एंड ये फिफ्टीन हो गया। अब देखिए थ्री से डिवाइड जाएगा फिफ्टीन, तो ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी फाइव ऐसे ही आ गया और ये फाइव। अब ये तीनों नंबर देखिए फाइव से डिवाइड चले जाएंगे, तो इलेवन और यहाँ वन। अब हम फिर से फाइव से करेंगे तो वन एंड इलेवन वन। अब यहाँ देखिए इलेवन है, बाकी जगह पे वन है, यहाँ पे भी हम के हमें क्या करना है, वन ला, लाना है, तो इलेवन से करेंगे डिवाइड, वन आ गया। अब हमें स्टॉप कर देना है। तो इनके एलसीएम क्या होंगे, तो यहाँ हम लिखते हैं देखिए therefore LCM of two hundred, two hundred twenty and two hundred forty. Two कितनी टाइम्स आया है देखिए, one two three four, four times आया है, थ्री वन टाइम्स आया है एंड फाइव टू टाइम्स आया है, इलेवन वन टाइम्स आया है, ठीक है। इन सबको मल्टीप्लाई में लिखेंगे हम। अब जब इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हमारा आ जाएगा one three two double zero, ठीक है। अच्छा, ये नंबर किस यूनिट में आया है? ये सेकंड में आया है, क्योंकि ये नंबर्स जो थे two hundred, two hundred twenty, two forty, ये सेकंड्स में थे, है ना, तो इसीलिए यहाँ सेकंड में आया है। अब इसे क्या करना है हमें, देखिए यहाँ कहा गया है कि वो वे ट्वेल्व नून में चलना स्टार्ट करते हैं, है ना, और वे नेक्स्ट कब मिलेंगे, तो नेक्स्ट कब मिलेंगे उसके लिए हमें क्या करना होगा ना, इसे आर में चेंज करना होगा। क्यों? क्योंकि इससे हमें पता चलेगा कि उन्होंने कितने घंटे टाइम लिए थे, चल ठीक है, और उसे हमें इसमें ऐड करना होगा ट्वेल्व नून में, तब हमारा पता चलेगा कि वे नेक्स्ट कब मिलते हैं। वन थ्री टू डबल ज़ीरो को ये सेकंड में है, तो आर में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो ये मिनट में चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट हम फिर से सिक्सटी से डिवाइड करेंगे। दो बार सिक्सटी से जब हमें सेकंड को आर में चेंज करना है तो क्या करना पड़ेगा, सिक्सटी इंटू सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। कैसे, देखिए एक बार अगर हमने इसे सिक्सटी से डिवाइड कर, करा तो मिनट में आएगा, फिर दोबारा मिनट को हमें आर में चेंज करना पड़ेगा ना, तो दोबारा हमें सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा। इसीलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक ही बार सिक्सटी से डिवाइड कर देते हैं, एक ही साथ ही साथ। तो देखिए डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो गया, सिक्स से यहाँ कैंसिल होगा वन थर्टी टू, कितने टाइम्स कैंसिल होगा, ट्वेंटी टू टाइम्स, तो यहाँ हो गया twenty two upon six hour, ठीक है। अब देखिए सिक्स से हम ट्वेंटी टू को डिवाइड करके देखते हैं कि क्या आता है, ठीक है। तो देखिए सिक्स से ट्वेंटी टू को हम डिवाइड करेंगे, फोर टाइम्स जाएगा, नहीं थ्री टाइम्स जाएगा, थ्री टाइम्स जाएगा, है ना, क्योंकि फोर टाइम्स तो ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, थ्री टाइम्स जाएगा तो एटीन आएगा, थ्री टाइम्स जाएगा, माइनस करेंगे तो यहाँ फोर आ गया, ठीक है। तो देखिए ये ट्वेंटी टू अपॉन सिक्स ये आर में था, है ना, आर में था, तो that means three क्या है, थ्री भी आर है, ठीक है। तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, देखिए जो डिवाइड करके आता है क्वोशिएंट ये यहाँ रहता है, जिससे डिवाइड हमें करना होता है वो सिक्स यहाँ नीचे रहता है, एंड जो रिमाइंडर आता है वो ऊपर रहता है, है ना। तो अब देखो ये आर है बट ये क्या है, ये मिनट में है, ठीक है। तो इसे हम थ्री आर फोर्टी सेकेंड लिखेंगे, फोर्टी मिनट, सॉरी सेकेंड नहीं फोर्टी मिनट, क्योंकि यहाँ देखिए क्या है सिक्स है, आप ज़ीरो भी रख सकते हैं।
ठीक है, तो ये फोर्टी मिनट हो गया, थ्री आवर फोर्टी मिनट। तो इसका मतलब वे जो है तीन घंटे चालीस मिनट बाद एक दूसरे से मिलेंगे। कि कब से? ट्वेल्व नून को चलना स्टार्ट किए थे, इसके तीन घंटे चालीस मिनट बाद। तो हम ट्वेल्व नून में मतलब बारह बजे में क्या कितना ऐड कर देंगे, थ्री आवर्स ऐड कर देंगे। तो हम देखिए अगर हम दोपहर को बारह बज रहे हैं उसमें हम three hour forty minute add करेंगे तो टाइम क्या होगा, अगर थ्री फिफ्टीन आवर हो जाएगा फोर्टी मिनट, फिफ्टीन मीन्स होता है तीन बजना। अब इसे वॉच बनाते हैं उसमें आप अच्छे से समझ पाएंगे। Let suppose ये एक वॉच है, इस पे हम टाइमिंग पुट कर देते हैं। यहाँ बारह बजते हैं तो यहाँ बारह रहता है ना, यहाँ सिक्स रहता है, यहाँ थ्री, यहाँ नाइन। बारह के बाद एक बजता है, एक के बाद दो, तीन, चार, पाँच। हमें इधर ही लेना है, इतना ही दूर, इधर जाना भी नहीं है। अब देखिए वे तीनों फ्रेंड्स कहाँ से चलना स्टार्ट किए थे, बारह बजे दोपहर के, है ना, ट्वेल्व ओ क्लॉक। तो यहाँ से वे फ्रेंड्स चलना शुरू किए थे और कितने घंटे बाद मिलते हैं देखिए, थ्री आवर्स फोर्टी मिनट बाद। तो यहाँ से जब हम तीन घंटे चलते हैं तो हमें कितना स्टेप चलना पड़ेगा, ट्वेल्व से वन, ये एक घंटा हो गया, फिर वन से टू जाएंगे तो दो घंटा हो गया, वन आवर यहाँ हो गया, यहाँ टू आवर हो गया, एंड टू से फिर थ्री पे जाएंगे तो थ्री आवर हो गया। तो देखिए थ्री आवर हो गया ना, तो थ्री आवर तीन घंटे बाद कहाँ पहुँचते हैं वे लोग, तीन बजे। तो थ्री हमने लिख लिया और प्लस यहाँ क्या है देखिए फोर्टी मिनट भी है, सिर्फ तीन ही घंटे नहीं है, फोर्टी मिनट भी है। तो फोर्टी मिनट देखिए पूरा एक घंटा तो नहीं हुआ, अगर ये सिक्सटी मिनट होता तो ये फोर पे आ जाते हुए लोग, बट फोर्टी मिनट है तो थ्री और फोर के बीच में ही रहेंगे, इस जगह पे वे लोग मिलेंगे, है ना। तीनों फ्रेंड्स कहाँ मिलेंगे, वृंदा एंड फ्रेंड्स कहाँ मिलेंगे, थ्री एंड फोर के बीच में। तो टाइमिंग यहाँ हम क्या लिखेंगे, थ्री फोर्टी पी एम, क्योंकि दोपहर के बारह बजने के बाद पी एम हो जाता है, है ना, तो थ्री फोर्टी पी एम ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है इसी में, suggest the ways by which you can save environment. तो आप अपना सजेशन दो कि आप किस तरीके से इन्वायरमेंट को सेव कर सकते हो। जैसे कि वृंदा ने क्या किया, वृंदा एंड उनकी फ्रेंड्स ने, अ, साइकिल, अ, से चलना, अ, डिसाइड किया कि हम साइकिल से चलते हैं। तो आप अपना बताओ कि आप क्या कर सकते हो। तो देखिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग, अ, इन्वायरमेंट को सेव करने के लिए सबसे, अ, ज़रूरी तो हम प्लांट्स लगाएं, है ना, plants more and more trees, ज़्यादा से ज़्यादा हम प्लांट्स लगा सकते हैं।
और क्या कर सकते हैं, यूजिंग सीएनजी, सीएनजी का यूज़ कर सकते हैं। खुद की व्हीकल्स, देखिए हमें लेट सपोज थोड़ी दूर पर जाना है और वहाँ हम पैदल जा सकते हैं या फिर साइकिल से जा सकते हैं, तो फिर हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि हम खुद का व्हीकल्स निकालें, बाइक, कार ये सब यूज़ करें। पैदल भी जाकर उस काम को हम कर सकते हैं। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे कार पूल, मतलब हम हमें कार की ज़रूरत नहीं है, हम पैदल भी जा सकते हैं। और क्या लिख सकते हैं, अगर हम हमें कुछ दूर जाना है और हम ज़रूरत नहीं है कि कार से ही जाएं, तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो कुछ जो भी चीज़ें आपके माइंड में इस तरह की आती है वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, फर्स्ट तो हम लिखेंगे plants more and more trees, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज लगाने चाहिए, है ना। नेक्स्ट हम लिख सकते हैं यूजिंग सीएनजी, सीएनजी का यूज़ करना है। और क्या कर सकते हैं, कार पुल कर सकते हैं। लेट हमारे पास कार है और हमें थोड़ी दूर जाना है और बार बार कार निकाल लेना छोटी छोटी बातों पर, ये ठीक नहीं है, ठीक है। तो हम साइकिल का भी यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे लिख सकते हैं यूजिंग साइकिल। और क्या लिख सकते हैं, यूजिंग पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ओके। तो और भी कुछ आपके दिमाग में आता है तो वो भी आप लिख सकते हैं इन्वायरमेंट को सेव करने के लिए। तो यहाँ देखिए हमने वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस में दोनों क्वेश्चन थे, दोनों हमने सॉल्व कर लिए हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम ब्रेन टीजर्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर देना एंड फ्रेंड्स में शेयर कर देना। Thank you.